So hello friends and welcome back to my channel. I hope you are absolutely fine. और सॉरी, काफ़ी दिन बाद जाके व्लॉग आ रहा है। तबीयत ठीक नहीं थी थोड़ी सी, इस वजह से व्लॉगिंग नहीं कर पा रहा था और थोड़े दूसरे इश्यूज़ भी थे। सो आज के इस व्लॉग में थंबनेल देख के आप समझ ही चुके होंगे, बेसिकली मैं डिस्कस करने वाला हूँ बजाज पल्सर कि ये लद्दाख जा सकती है या नहीं। तो चलिए बगैर टाइम वेस्ट करे शुरू करते हैं आज का ये व्लॉग। लद्दाख मेरे ख्याल से लगभग सारे यूथ का एक सपना होता है, काफ़ी सारे जो राइडर्स हैं या बाइक एंथुसियास्ट हैं या ट्रैवल लवर्स हैं कि लद्दाख जाना है, लद्दाख लद्दाख लद्दाख। लेकिन सबके मन में एक डाउट होता है कि बुलेट से जाना है। अब मैं एक बता दूं, ये एक मिथ है। जब मैंने लद्दाख सीरीज़ प्लान करी थी तो मेरा पहला प्लान था कि मैं अपनी हंक से जाऊंगा, क्योंकि आप खुद जानते हो कि इससे ज़्यादा राइड्स मैंने हंक से करी हैं अपनी, ठीक है। लेकिन फिर मैंने सोचा कि नहीं यार, हंक 150 सीसी और मेरी हंक काफ़ी पुरानी है, काफ़ी चल चुकी है, तो इसलिए मैंने स्विच करा और pulsar 220 भी थी हमारे पास, तो मैंने pulsar 220 से लद्दाख प्लान करा। जब लद्दाख जाने की शुरुआत की प्रिपरेशन कर रहा था मैं, तो मुझे ये लग रहा था कि पता नहीं है बाइक इतना लंबा, क्योंकि bhopal से टोटल मेरा जो ट्रिप था नियरली 4500 किलोमीटर, मतलब 4500 किलोमीटर की राइड थी। तो ये क्या 4500 किलोमीटर की राइड ये बाइक सस्टेन कर पाएगी? इसकी जो सिटिंग पोस्चर है, क्या मैं उसके साथ कंफर्टेबली इतनी लंबी राइड कर पाऊँगा? तो काफ़ी सारे क्वेश्चंस थे दिमाग में इन सब चीज़ों को लेके, लेकिन कोई दूसरा सॉल्यूशन भी नहीं था उस वक्त। तो मैंने सोचा कि नहीं चलो हम इसी से राइड करेंगे और जो होगा देखा जाएगा। तो कुछ इस वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूँ इस बाइक की कमी, कुछ प्लस पॉइंट जो इस बाइक में मेरे को वहाँ दिखे, और उसके अलावा कि कैसे आप लद्दाख के लिए प्रिपेयर हो सकते हो किसी भी बाइक के साथ। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास एक बुलेट होनी ही ज़रूरी है, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले पल्सर की कुछ खूबियों के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहली खूबी ये है कि ये बाइक जो थी बजाज ने बनाई थी एक स्पोर्ट्स सेगमेंट के अंदर, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस रहती है बाइक, काफ़ी ज़्यादा स्टेबल होती है हाईवे पे जब आप इसे क्रूज़ करते हो, और आसानी से ये 90-100 की स्पीड को अटेंड कर सकती है। बस ये बात है अलग है कि आप बहुत लंबे समय तक इसे कंटिन्यूसली 100 की स्पीड पर क्रूज़ नहीं करवा सकते, लेकिन काफ़ी लंबे समय मतलब फिर भी काफ़ी हद तक आप इसे एक ठीक ठाक स्पीड पे 80-90 की स्पीड पे चला सकते हो बगैर कोई दिक्कत के, क्योंकि इसमें ऑयल कूल्ड इंजन आता है, जिस वजह से इसकी हीटिंग प्रॉब्लम भी कम है। हीट होती है लेकिन वो परेशानी नहीं आएगी जो आपको जो दूसरी बाइक्स में शायद आ सकती होगी, थोड़ी बहुत हीटिंग रिलेटेड इश्यूज़। तो ये पहला प्लस पॉइंट है इस बाइक का कि स्टेबिलिटी बहुत अच्छी है रोड पे। दूसरा, 220 सीसी होने के साथ साथ इसकी माइलेज भी अच्छी हो जाती है। तो मेरा ओवरऑल लद्दाख ट्रिप में जो खर्चा था फ्यूल का, वो मान लो अप्रॉक्सीमेटली 15,000 रुपीज़ का आया, ठीक है, पूरे राउंड ट्रिप का। तो परफॉर्मेंस माइलेज भी अच्छा मिल जाता है, टैंक कैपेसिटी भी अच्छी है। टैंक कैपेसिटी इतनी अच्छी है कि जब हम लोग ने लद्दाख में थे और हम लोग वहाँ से नूबरा जा रहे थे, तो मैंने लद्दाख में अपने बाइक का टैंक टॉप करा था, ठीक है, फुल टैंक करा। मैं लद्दाख से खारदुंगला होते हुए नूबरा पहुँचा, नूबरा से पैंगोंग गया, पैंगोंग से जब रिटर्न आ रहा था ना, तब मैंने मेरी बाइक को रिफ्यूल करा था। तो आप उससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि काफ़ी देर तक ये बाइक ने पहाड़ों में भी माइलेज अच्छा ही दिया है। तो मैं ये नहीं बोलूँगा कि इसका माइलेज बहुत ज़्यादा ड्रॉप हुआ, पावर ड्रॉप हुआ, ये नेगेटिव पॉइंट है डेफिनेटली। और ये सिर्फ इस बाइक के साथ नहीं होता, ये वहाँ मौजूद हर एक बाइक के साथ होता है, इवन चाहे वो बुलेट ही क्यों ना हो। पावर ड्रॉप आप वहाँ महसूस करोगे ही करोगे, क्योंकि वहाँ पर आप जानते ही हो एक्लेमेटाइज होने की वजह से, हायर एल्टीट्यूड होने की वजह से ऑक्सीजन उतनी अच्छी नहीं होती और ऑक्सीजन हेल्प करती है कंबशन के अंदर, ठीक है। तो ये खामी है इस पल्सर के अंदर, और ये पल्सर के अंदर क्या है, सबके अंदर खामी है। दूसरी एक खामी जो मुझे लगती है वो थोड़ी ये कि इसकी सीट जो है ना थोड़ी ज़्यादा टाइट है, थोड़ी ज़्यादा। तो कुछ देर तक तो आप आसानी से इस बाइक पे चल सकते हो, लेकिन एक पर्टिकुलर समय के बाद आपको लगेगा कि नहीं यार ये थोड़ी टाइट होती है। लेकिन ऑन हाईवे ये सीट थोड़ी ठीक ही है उस हिसाब से अगर मैं बोलूँ तो, क्योंकि ज़्यादा सॉफ्ट सीट होती है ना तो भी परेशानी होती है। हाँ, इस पर आप एक एक्स्ट्रा कुशन लगवा सकते हो। मैंने भी जाने से पहले इसके अंदर एक एक्स्ट्रा लेयर लगवा दी थी स्पंज की, ताकि थोड़ी सी सॉफ्टनेस आ जाए सीट के अंदर। नहीं तो अगर ओरिजिनल कंपनी की सीट की बात करूँ तो वो तो बहुत हार्ड हो जाती है यार इसकी, ठीक है। फिर इसके बाद इसमें एक दूसरा इशू जो आया था, वो एक्चुअली इशू ऐसा था कि मेरी बाइक की ही डिफेक्ट है। वो डिफेक्ट ये है कि इंजन में जो एयर जाती है ना, सॉरी पेट्रोल टैंक के अंदर जो एयर जाती है, तो वो एयर वाला जो होल है वो चोक हो चुका है डस्ट की वजह से। तो ये प्रॉब्लम होती थी कि अंदर बन जाती थी गैसेस पेट्रोल गर्म होने की वजह से, और पेट्रोल का फ्यूल रुक जाता था, आते आते फ्लो रुक जाता था। तो ऐसे में फिर मेरे को प्रॉब्लम होती थी, मेरे को टैंक खोलना पड़ता था गाड़ी रोक के। तो वो तो खैर उसका उपाय यही है कि मेरे को पूरा फ्यूल लॉक सिस्टम जो है उसका टैंक का, वो पूरा का पूरा ही चेंज कराना पड़ेगा, तभी मैं सिचुएशन से निजात पा पाऊँगा। इसके अलावा परफॉर्मेंस वाइज मेरे को गाड़ी बहुत सही लगी पूरे ladakh trip के दौरान, मेरे को ऐसे कुछ खास सच इश्यूज़ नहीं लगे। बस ये बोलूँगा कि जाने से पहले आपकी गाड़ी, कोई सी भी गाड़ी हो, कितनी पुरानी हो, ये गाड़ी भी 2014 मॉडल है और मैं 2021 में लद्दाख गया हूँ, मतलब नियरली 7 साल पुरानी गाड़ी को लेके मैं गया हूँ और गाड़ी ने कहीं मेरे को धोखा नहीं दिया। मतलब लिटरली कहीं गाड़ी में पंचर नहीं हुआ, कहीं गाड़ी में मेरे को मैकेनिक सपोर्ट की ज़रूरत नहीं पड़ी। मैंने कुछ चीज़ों का ध्यान रखा खाली बस कि टाइम टू टाइम मैंने वहाँ पर गाड़ी में फ्यूल टॉपअप कराता रहा, एयर चेक करवाता रहा व्हील्स के अंदर, ठीक है। और मैंने bhopal से जाते वक्त यहाँ से निकलने से करीबन 15 दिन पहले ही सर्विस करवा ली थी। ये मैं आपको भी सजेस्ट करूँगा कि आप अपनी कोई सी भी बाइक से जा रहे हो उसे वेल सर्विस करवाओ, ठीक है। भले ही गाड़ी की कंडीशंस थोड़ी अच्छी होनी ज़रूरी है, लेकिन एक वेल सर्विस अच्छे मैकेनिक के पास करवानी ज़रूरी है। मैंने गाड़ी की वेल सर्विस करवाई, अच्छे से गाड़ी को सर्विस कराने के बाद 10 दिन मैंने करीब bhopal में चलाया उसको, ताकि मैं यूज़ टू हो जाऊँ, मुझे सर्विस के बाद अगर कोई और भी इश्यूज़ हो रहे हैं तो वो प्रॉब्लम पता चल जाए, ठीक है। तो वो 10-15 दिन पहले सर्विस कराने का ये बेनिफिट है, तो आप उस प्रॉब्लम को वहीं पर ख़त्म कर सकते हो। तो मैंने सर्विस करवाई इसकी, और फिर उसके बाद इंजन ऑयल जो था, मैंने लद्दाख पहुँचते इंजन ऑयल इसका चेंज करा, लद्दाख से आने के बाद फिर bhopal में चेंज करा, और अपने साथ हमेशा इंजन ऑयल कैरी करा। तो अगर मुझे लग रहा था कि इंजन ऑयल कम हो रहा है तो मैंने टॉपअप कर लिया। वैसे एक ही बार ज़रूरत पड़ी टॉपअप करने की मुझे, I think Zojila के पास में, हाँ जोजिला के पास में उसी वक्त हुआ था कि मेरी गाड़ी ने इंडिकेशन दिया था ऑयल का, तो मैंने उस वक्त ऑयल मेरे पास रखा था एक्स्ट्रा, मैंने गाड़ी रोक के उस ऑयल को वापस टॉपअप कर लिया था। सो ओवरऑल यही सार है इस पूरे वीडियो का। अगर आप कोई सी भी गाड़ी से जाओ, लोग स्प्लेंडर से भी जाते हैं, बस शर्त यह है कि आपकी गाड़ी की सर्विस अच्छी होनी चाहिए, गाड़ी वेल मेंटेन होनी चाहिए। मेरी गाड़ी ने पूरे 4500 किलोमीटर में इवन पंचर तक नहीं हुआ, एक सिंगल पंचर तक नहीं था गाड़ी के अंदर। जस्ट ऑब्वियस रीज़न कि मेरी गाड़ी जो थी वो वेल सर्विस थी, वेल मेंटेन थी, टायर उसके नए थे, ज़्यादा पुराने टायर नहीं थे। इसके अलावा एक चीज़ और बोलूँगा मैं कि ऑक्सिलरी लैंप मैंने कुछ मॉडिफिकेशंस करे थे, मैं वो और दिखा देता हूँ आप लोगों को। पहले तो मैंने बाइक के अंदर ये ऑक्सिलरी लैंप्स लगवा रखे हैं, फ्लड लाइट्स हैं, ठीक है। और इसके अलावा लगाया था मोबाइल चार्जर मैंने, और उसके बाद हैजार्ड फ्लैशर्स लगे हुए हैं इंडिकेटर वाले मेरी बाइक में। मैंने बस बेसिकली इतने ही मॉडिफिकेशन करवाए थे। एक यहाँ पे मैंने और लगाया था गार्ड, लेकिन वो डैमेज ही हो गया था, उसकी क्वालिटी बहुत घटिया थी, तो वो आधे रास्ते में ही टूट गया था, तो मेरे को उसको कारगिल में निकाल के फेंकना पड़ा था। तो ऑक्सिलरी लैंप इसलिए बोल रहा हूँ कि मेरे साथ एक राइडर और था, और bhopal से आगरा के दौरान ही उसकी लाइट जो थी ख़राब हो चुकी थी, हेडलाइट। तो ऐसे इश्यूज़ ना आए इसलिए क्या होता है कि आपकी गाड़ी की हेडलाइट के साथ साथ एक ऑक्सिलरी लैंप रखना अच्छा रहता है, ताकि ऐसा देखो आप सोच के भी जा रहे हो कि आप नाइट में राइड नहीं करोगे, लेकिन कंडीशंस जो रहती हैं आपके हिसाब से नहीं रहती, बदलती रहती हैं। कभी करनी पड़ गई रात में राइड तो क्या करोगे, तो ऑक्सिलरी लैंप ऐसे में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। वो राइडर ने यही गलती करी थी, उसने ये प्लान करके आया था कि वो कुछ भी हो जाए रात में राइड करेगा ही नहीं। और फर्स्ट ही डे जो हमारा राइड का था bhopal से आगरा, उसी दिन ज़्यादा लेट नहीं हुए थे, 7 बजे के आसपास था। 7 बजे तक तो समझते हो नॉमिनल यार, लेकिन अंधेरा तो हो जाता है ना 7 बजे, अब ऐसे में देखने में दिक्कत होती है और हेडलाइट काम नहीं कर रही, तो हमारा टाइम और वेस्ट हो गया, क्योंकि उसको फिर मुझे फॉलो कर करके आना पड़ा, मेरे पीछे पीछे आया वो स्लोली स्लोली, तो मैं भी तेज़ नहीं चला सकता, वो भी ज़्यादा तेज़ नहीं चला सकता था, तो ये परेशानी होती है। तो ऑक्सिलरी लैम्प डेफिनेटली लगवा लो, भले ही आप मोबाइल चार्जर लगवाओ ना लगवाओ, क्योंकि मोबाइल चार्जर का सब्सिट्यूट आपके पास पावर बैंक होता है, लेकिन ऑक्सिलरी लैम्प लगवाना तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है आप लोगों के लिए, ठीक है। तो ये थी, अगर आपको लगे कि और डिटेल में एक अच्छा वीडियो बना दूं मैं लद्दाख राइड के लिए जो आप 2022 में प्लान कर रहे हैं, तो मेरे को कमेंट करके बताओ, मैं डेफिनेटली उस पर एक अच्छा सा वीडियो बता दूंगा और इसके बना दूंगा। और इसके अलावा मैं खुद इस बार फिर से लद्दाख करने वाला हूँ जून में। आपको पता नहीं होगा, जिनको नहीं पता उनको बता देता हूँ कि devils adventure नाम से मेरी एक ट्रैवल फर्म भी है, ट्रैवल एजेंसी भी है, और हम लोग ऐसे ट्रिप्स ऑर्गेनाइज करवाते हैं, कैंपिंग करवाते हैं। तो लद्दाख इस साल फिर से होने वाला है 2022, जून, तो 15 जून के अप्रॉक्सीमेटली हम बैच यहाँ से लेके जाएंगे। और हम सिर्फ लद्दाख को ऐसे ही एक्सप्लोर नहीं करते, हम काफ़ी सारी चीज़ अलग से भी करते हैं। जैसे हम यहाँ से जाएंगे तो आगरा फर्स्ट डे तो हम ताजमहल तक विजिट करेंगे, ठीक है। तो ऐसे सारा पूरा ट्रिप रहेगा। डिटेल चाहिए होगी तो आप इंस्टाग्राम पे devils adventure फॉलो कर लीजिए, डीएम कर लीजिए, आपको पक्का डिटेल मिल जाएगी सारी की सारी वहाँ से। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, शेयर करना, और नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आने वाले समय में भी कुछ ट्रिप प्लान्स हैं जो होने वाली हैं और आप लोग को डेफिनेटली मज़ा आने वाला है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक बार बार बोल रहा हूँ। मिलता हूँ कल दूसरे वीडियो के साथ, तब तक के लिए just bye and stay safe.